बहुत सारे फ्रेंग्स बहुत सारे प्रोजेक्ट एक पूरे प्रोजेक्ट का केस्टेडी बनाते हैं पूरे बिल्डिंग में लगने वाला स्टील कैल्कूलेट करते हैं उसकी ओवरार कॉंट्रीडी कैल्कूलेट करते हैं इस तरह से हमको पूरा का पूरा cutting line निकालना एक दम चूटके हों अगर आप इससे भी fast निकालना चाहते हैं विद धे help of Excel आप मुझे इस number पर call कर सकते हैं 911-001234 नमस्कार दोस्तों मैं इंजीर राकाश बोहरे एक बर फिर से आप सब एक सोगत करता हूँ सिविल गुरुजी दस सेवल इंजीनियर्स चनी इंस्ट्यूट में आज के इस खास वीडियो में हम जानने वाले डेटेल पे एक continuous beam का पूरा का पूरा BBS कैसे निकाला जा सकता है एकदम डेटेल पे drawing को read करने के साथ-साथ मैं आपको BBS को calculate करना पे सिखाऊंगो आज किस वीडियो में दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किये तो चैनल के सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को जितना जाद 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 लाइक कर सकते हैं लाइक करिए दोस्तों के शेयर करिए तकि उन्हें भी इस तरह की टॉपिक्स के बारे में नॉलेज हो सके और वो और यूसफुल इंफॉर्मेशन ले सके दोस्तों बैल का इकॉन दावारा मत बुलिएगा क्योंकि जो लेटेस्ट वीडियो मैं आपके लिए लाने वाला जो continuous beam का sectional drawing हमारे पास है उसको पढ़ना और समझना बहुत ज़्यादा important होता है तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि कौन-कौन सी बार हमारे beam के frame पे लगती है उनके क्या designations होते हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं सबसे पहले यहाँ पर हमारे एक है column 1 C1 जिसका naming है C2 और यहाँ पर similar लिए उसकी width है 400 mm अब यह continue होते गया आगे चलके और यहाँ पर आपको किसी भी तरह का support नहीं दिख रहा है इसका मतलब की यहाँ पर कोई secondary beam आकर joint होगी यहाँ पर किसी भी तरह का column नहीं provided है clear engineers next जो पार्ट हमको चलना है सबसे पहले इसकी distance को समझ आजते जो इस column के center से C1 के center से C2 के center तक कर जो distance हो कितना गिवन है 2950 mm हमको यहाँ पर distance given है similarly जब मैं बात करूं यह जो हमारा C2 का center से लेकर यह जो beam है यहाँ पर यहाँ तक हमारी एक beam है यहाँ पर यहाँ के mix हुई है सामने secondary beam इस beam के center तक कर distance कितना है 2675 mm यहाँ पर हमको distance mention है clear जैसे हम पहले distance समझ लेते हैं उसके बाद next part जो हमको समझना होता है इस drawing को properly read करना अब इस drawing को read करते हैं सबसे पहले समझते हैं यहाँ पर एक data given है 5-12 hash 3 plus 2 that means 5 हमको क्या बताता है number of bar यहाँ पर हमको number of bar शो करेगे 5 उसके बाद 12 hash यहाँ पर जो 12 hash दिख रहा है यह हमको show करेगा die of bar next और 3 plus 2 शो करेगा हमेशा ध्यान रखी position जैसे हमने देख लिया कि हमको यह data समझ में आता है 5 number of bars लगे हैं 12 mm डाया के 3 plus 2 के position में यानिकी 3 उपर और 2 नीचे उसको हमको आगे बढ़ता है यह देखना है कि जैसे ही मैं यहाँ पर एक distance देखता हूं क्या कि वहने 985 यहाँ पर एक distance है clear यहाँ से 5 बार लगना चालू हुए beam के end के frame से continue यहाँ पर ह यह इस तरह से marking दिख रही है यहाँ पर यहाँ पर हमारा जो बार है वहाँ पर किते बार आ रहे है 5 लेकिन जैसे यह 985 के आगे जाता है तो total किते आ जाता है हमारे 2-12 है हमको यहाँ पर data देखने को मिलता है इसका मतलब की 5 बार यहाँ से continue चलते हुए आ रहे थे उसके ब यहाँ पर जो हमारे 3 बार पीछे चूट गए वह तीन बार क्या रहेंगे टॉप एक्स्ट्रा और दो बार जो continue लग रहे है यह कौन से है हमारे main बार क्योंकि गाई जो हमारा main बार यह पूरे span के लॉंग लगता है continue जो हमारा main बार है इस केस में वह पूरा का पूरा continue तो यहाँ पर आपको दिख रहा हुगा C2 के center से एक और 985 के distance यहाँ पर mention किया गया, clear, और यहाँ पर भी देखिए आपको एक marking दिख रहा है, इस तरफ, clear इस तरह का, तो इसका implementation है कि यहाँ पर भी एक top extra bar आया है, अब इस top bar, extra bar के specification यहाँ पर दिया है, 4-12-8, यानि कि दो बार यहाँ से चलता हुआ आया, 985 के distance अगे कितना हो गया, 4, तो 2 आ रहा है पहले से, और यहाँ पर हो गया 4, तो इसको कितना extra मिल गया, 2, तो इस side यहाँ पर कितने top extra होंगे, 2 top extra, इस side पर central part पर लगे है, similarly, अब यह जो 2 top extra यह कहां तक आ रहे है, यहाँ से वो top extra लगत हुआ है, पूरे straight कहां तक, 890 के distance तक, यहाँ पर भी आप marking देख सकते है, clear, यहाँ से यहाँ तक पूरा हमारा, 2 top extra लगा हुआ है, हमारे 2 main bar के साथ, next जब हम बात करते हैं, इसकी next frame की, जो है, यहाँ पर हमको data दिखते है, फिर से, 2-12, यानि की, इस 890 distance से, यहाँ तक, इस central part तक कितने बार आ रहे हमारे, 2-12, वापस से data change हो गया हमारा, तो हमको यहाँ पर यह समझ में आता है, कि 4 बार आ रहे थे यहाँ तक, अब इसके बाद वापस से 2 हो गई, यानि की, 2 पीछे छूट गए, यही जो 2 बार हमारे extra लगे थे, यह पीछे छूट गई, जो 2 main बार वहाँ से end से लगता हुआ आ रहा था, यह आगे continue होता गया, 890 तक और उसके बाद हमको फिर से एक data देखने हो को मिलता है, 4-12 hash, इसका मतलब की, यहाँ से फिर यह दो बार main बार आ रहे थे, यहाँ पर फिर से 4-12 hash हो गया, इसका मतलब की, 2 top extra इसको यहाँ पर और म होता है, इस तने सारे data को हमको पढ़ना है, इस data को पूरा को पूरा हमको समझना होता है, next जो मैं पार देखता हूँ यहाँ पर, अगर मैं bottom बार की बात करो, तो यहाँ पर लिखा है 2-12 hash, अब मैं पूरे beam के frame पे देखना चाहूँगा, 2-12 hash similarly, यहाँ पर भी 2-12 hash, है कि टॉप बार के लिए अलग-अलग variations आपको देखने को मिल रहते, इसका मतलब की जो beam का bottom reinforcement है, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो बार लगे है, 12 mm डाया के, जो की होंगे main बार, जो की पूरे continuation पे लगे हुए है, next data हम देखते हैं यहाँ पर, जो हमको गिवन है, 8 hash, 2 LGST at the rate 130 center to center, इसका मतलब की 8 mm डाया का बार है, 2 LGST मतलब 2 leg stirrups, 2 leg stirrups यहाँ पर लगा हुआ है, at the rate 130 center to center, यानि की जो stirrups, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह पूरा हमारा stirrups है, continue stirrups लगा है यहाँ तक, इस stirrups का, जो spacing है, वो किता है, 130 mm center to center, तो इससे जो हमको पता चल कि जितनी भी बार हमारी लगी, उसकी cutting length calculate करना है, तो we need to calculate, सबसे पहला, top main bar, कितनी top main bar रही है, हमेरी 2 top main bar रही है, जो कि पूरे span के long लगा है, clear, next, bottom main bar, यहाँ से पूरे span के long, जो 2 bottom main bar लगा है, उसको cutting length हमको calculate करना है, top extra bar left, left यानि की, हम बात करेंगे, हमारा left अला cutting length, top extra bar at center, तो central part यह हो गया, हमारा central part C2 के long, कितनी बार आ रही है, हमारी top extra, उसका cutting length calculate करना है, same to same, top extra bar right side, तो right support में जो top extra लगी है, उसको calculate करना है, next रहता है, number of stirrups की, number, कितने number of stirrups आ रहे हैं, उसको हमको calculate करना है, तो यह पूरे drawing को पढ़ने के बाद, आप हम next step चलत इसकी cutting length को calculate करते हैं, और properly समझते हैं, कैसे कैसे, कैसे, इसकी cutting length calculate होगी, तो इंजिनेजियर जो तो small सा part है, जो हमने continuous beam के frame के बारे हैं, इसके साथ साथ बहुत important part, जो कि हमारे BBS में cover होते हैं, पूरे building project को, हम solve out करते हैं, हमारे main corporate training course में, जिसमें हम पढ़ते हैं, understanding the BBS का interface समझना, कौन सा IS code को follow करते हैं, क्या सारी चीज़ें को follow करना तो उसको समझते हैं, BBS of stir up, footing, column, beam, detail पे इसका calculation part सीखते हैं, BBS of one way slab, two way slab, staircase, छजजा pipe, ये सारे चीजों का हम detail पे BBS बनाना सीखते हैं, साथी साथ इसका excel सीखते हैं, कि कैसे hardware के साथ, कैसे हम smart work में convert कर सकते हमारे पूरे की पूरे बार्बेंडिक शेडूल के part को, अगर आप भी चाहते हैं, सिविल गूरी जिक साथ जुड़ना, तो board line पे हमारे number दिया गया है, 91001234, आप call करके हमारे corporate training course के बारे में detail पे जानकारी ले सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, इंजिनियर्स हम हमारे part पर continue सबसे पहले हम calculate करेंगे calculating cutting length of top main bar, अभी हम top main bar की cutting length को calculate करना सीखेंगे, clear engineers, जैसे कि पहले भी वीडियो में आपको development length के बारे में बहुत सारी चीज़े बताई हैं कि development length क्या होता है, क्यों provide की जाती है, उसकी values कितनी होती है, आज उस part में हम आगे बढ़ते हैं, next part में, तो कि आपको जल्दी से समझ में आए, जितना easy मैं आपको समझाने कोशिश करूँ गो तरह जल्दी आपको सारी चीज़े समझ मेंगे, सबसे पहला main bar की starting होई हमारे इस one point से, तो one से two, यह जो column का face है, इस length को, यह जो पूरी length है, one से two की, इसको हम कहते है development length, LD, जिसकी value होती ह 50D, 50 into diameter of bar, जिसकी value होती है, 50 into D, diameter of bar, आप डाय कितना हमारा, 12 है, हमने देखा है, तो one से two, LD, 50D, 50 into 12, that is 600 है हमारी value हो गई, next part जो हमको calculate करना है, अब continue यह बार हमारी आ रही है, कहां तक, पुरिस end support तक, तो अब हमको second point से लेकर, third point तक की cutting length को, जो length है, उसको calculate करना है, 2 से 3 तक की length को, अगर मैं calculate करूँ, तब मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जो मुझे को distance given है, उसको देखना पड़ेगा, सबसे पहरा distance, 2950, तो हमने लिखा 2950, लेकिन यहाँ पर सबसे ध्यान देनी वाली बात है, कि one से two के distance में LD पे, हमने यह half तो जोल दिया, half width of column, तो इसी वजह से ही, जो column की total width है 400, उसमें से मुझे यह distance इसको minus करना पड़ेगा, clear engineers इस distance को minus करना पड़ेगा, जो की है 200, तो अब मैं calculate पहुँच गया, इस point से लेकर, पूरा यहाँ तक मुझे जाना है, तो next, 2950, minus 200, इसको मैंने minus की, इस वाले part को, plus 2675, इस center से लेकर इस beam के center तक मैं पहुच गया, next अब जो मेरा end पर part बसता है, इस part को मैंने यहाँ से crop किया, और इस part को crop करके मैंने यहाँ पर fit कर दिया, आप देख सकते हैं, अभी मैं इस point तक पहुच चुका हूँ, जो की है हमारा third point, clear, यह हमारा center पर है, center पर हम पहुच चुके है, third point है यह हमारा, clear, यह third point तक हमने calculate कर लिया, 2675, अब मुझे क्या करना है, इस beam के जो center से इधर आगे आना है, उसके लिए मुझे क्या चीए, यहाँ पर जो मेरा third part है, point 3, उस 3 से यहाँ पर आगे आना है, तो मैं 250 का अगर इस center part तक पहुच चुका हूँ, तो आधा center किता बचे आगा, 125, अब यहाँ पर एक cover भी आएगा, क्योंकि beam के end तक तो जाएगा नहीं वो, तो cover किते का आएगा हमारा, 25 का, तो यहाँ से हमने calculate किया, 125 minus cover, तो 2 से 3 तक की जो total value हमने यहाँ पर calculate की वो है, 5525 mm, clear in genius, next part हमको देखना है, इस point 3 से लेकर है, जो हमारा point 4 है, उसकी total length, similarly वो भी मैं आपको यहीं से ही बताऊंगा, जो हमारी total depth भी हमकी हो है 300, clear, अब 300 के बाद यहाँ उपर एक cover आएगा, यहाँ पर नीचे एक cover आएगा, total, तो total depth 300 है, पूरी यहाँ से लेकर नीचे तक की, अब इस total depth में, उपर का cover minus, minus नीचे का cover, तो point 3 से 4 तक की value आजेगी मेरी 300, minus 25, उपर का cover, minus 25, नीचे का cover, तो मेरी value आती है, 250 mm, इस तरह से मैं, जो मेरी main bar है, उसकी total length निकाल लेता हूँ, अब मैं इसके cutting length के formula में इसको put करता हूँ, सबसे पहले 1 से 2 तक की value, 1 से 2 जोगी है, 600, 2 से 3 तक की value हमने निकाली, 5525, 3 से 4 तक की value, 250 हमने calculate की, अब कर direction, clear engineers, तो bend deduction के लिए हमारे कितने bend आ रहे है, सबसे पहला bend इस part पर आ रहा है, सबसे पहला, और दूसरा bend हमारे 0.3 पर आ रहा है, अब कितने degree के bend है, 90 degree का bend, तो 90 degree का अगर कितने degree का bend है, 90 degree का bend है, अगर 90 degree का bend है, तो क्या होती है value, 2D, तो यहाँ पर 2 bend, तो उसके लिए 2, तो क्योंकि दो बेंड है हमारे अब वैल्यू किती होती है 2D 2 into diameter of bar तो डाय किता है 12 तो जो हमारा main cutting line निकल कराता है यहाँ पर जो main bar का इस frame के लिए वो है 6,3,2,7 mm इस तरह से मैंने calculate किया भी main bar का cutting line आईए अब हम next part पर चलते हैं और cutting line निकलते हैं bottom main bar का clear engineer अब bottom main bar में same point 1 से point 2 एकदम common रहेगा जैसा top main bar same to same bottom main bar कोई भी changes नहीं रहेगे उसमें यहाँ पर हमने देखा 1 से 2 development line 50D 600 mm आ गया हमारा similarly 2 से 3 तक का जो point है जो values है हमको calculate करने 2 से 3 तक अब मैं इसकी center तक तो पहुची चुका हूँ total करने पर 2950 प्लस 2675 center तक पहुच चुका हूँ तो अब मुझे यहाँ से क्या करना है 125 minus cover जोगी cover यहाँ पर आएगा इसका clear same 125 minus cover इसकी value 5525 mm same to same जैसा उपर लगा था same to same वैसी नीचे लगी है बार सा हमारी difference कब तक नहीं आएगा जब तक dia change नहीं होगा next अब 3 से 4 तक की value calculate करना है यहाँ पर तो 3 से लेकर यहाँ 3 points से लेकर 4 तक की value same 300 total depth minus नीचे का cover minus उपर का cover तो 300 total depth minus नीचे से cover minus उपर से cover तो 250 यहाँ पर भी आगया same value को मैं यहाँ put करूंगा यहाँ भी हमारा 90 degree का 2 bend आ रहा है एक bend point 3 में और एक bend deduction हमारा इस point पर हो रहा है clear तो 90 degree के लिए 2 bend हो रहे है 2d उसकी value तो आंसर आते है 6327 mm यहाँ पर हमारा same bottom mean bar की भी cutting length आती है next हम आगे बढ़ते हैं कि next part पर जो हमको calculate कर रहा है वो हमारा calculating cutting length of top extra bar left अब जो top extra bar यहाँ पर हमने calculate की थी जो तीन number पे लग रही थी उसकी कितनी cutting length होगी तो सबसे पहला same to same point 1 से लेकर point 2 हमारी LD होगे development length 50D जिसका अंसर आता है 600 mm अब point 2 से 3 तक की value को ही calculate करना है हमको अब हमको यहाँ पर देखना है कि हाँ पर इस center से लेकर इस point 3 तक की value कितना दिया गया है 985 लेकिन development length में हमने ये zone तो cover up कर लिये 200 mm का clear तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा 985 में से ये 200 यहाँ पर जो 200 इसका half column का weight तो उसको minus कर दूंगा तो मुझे 2 से 3 तक की value निकल लेगी तो यहाँ पर जो मेरी value आती 785 mm अब जैसी में इसको formula में put करता हूँ 1 से 2 600 mm 2 से 3 785 mm और minus bend deduction यहाँ पर कितने बार bend हो रहा है एक बार bend हो रही है हमारी बार तो यहाँ पर one time bend deduction तो 1 into 2 into 12 जो की 2D है 90 degree के लिए तो हमारा answer आता है 1361 mm यहाँ पर हमारी cutting length आती है top extra bar की जो की left side पर लगी है next part पर हम चलते है cutting length of top extra bar at center की जो center पर लगी यहाँ पर इस part से लेकर इस one point से लेकर इस two point तक जो हमारी बार लगी है उसकी cutting length calculate करना है तो वो किस तरह से निकलेगी है हमें यहाँ पर देखना है कहीं पर भी development नहीं आता है जब ही भी junctions पर हमारी top extra bar लगती है हमेशा बार अपने end junctions पर ही जहाँ पर एकदम end होता है वहाँ पर ही जाकर यह development होती है कहीं पर भी जब वो beach में जहाँ पर भी junctions बनाती है वहाँ पर कहीं भी development नहीं आता है वहाँ पर वो एकदम straight लगती है clear engineer तो हमारी जो total cutting length होती है वो कित्य होती है 1875 mm का हमको यहाँ पर बार लगाना होगा इसके central part पर next और last जो part हम बात करते हैं इसके top extra bar की जो की हमारी लगी है right support में अब यहाँ पर हमको calculate करना है same 1 से लेकर 2 तक की जो हमारी length है वो हमको पता करनी है सबसे पहले इस part से लेकर इसके center तक की length हमको पता 890 clear अब हमने वहाँ पर लिख लिए 890 उसके बाद same to same part यहाँ पर जो हमने इसके पहले case में किया था 250 के half तक मैं पहुँच गया हूँ अब मुझे half कर करना है 125 यहाँ से यहाँ तक माइनस यहाँ पर एक cover होगा तो 125 माइनस cover किया मैंने तो मेरी value कित्याती है 990 mm मेरी यहाँ से 1 से लेकर 2 तक की value calculate होती है similarly 0.2 से लेकर 3 तक की value को calculate करना है तो total depth मेरा 300 300 में से उपर का cover minus होगा यहाँ पर 300 में से नीचे का cover minus होगा तो यहाँ पर 25 यहाँ का cover 25 तो 300 minus 25 minus 25 जो की value आती है 250 mm जैसे मैं इस value को मेरे cutting length की formula पूट करता हूँ 1 से 2 की value 990 2 से 3 की value 250 और minus bend deduction यहाँ पर हमारा 0.2 पे एक बार बस bend हो रहा है जिसके लिए 1 into 2 into 12 जिसका answer आता है 1216 mm clear engineers यह इस तरह से हमको पूरा का पूरा cutting line निकालना है एक दम चूटके हों अगर आप इससे भी fast निकालना चाहते है with the help of Excel आप मुझे इस number वर call कर सकते है 9111 001234 हमारे corporate training course में हम आपको detail पे पूरा का पूरा BBS का एक एक पार्ट building component का सिखाते है calculation के साथ Excel के साथ आपको advance बनाते है आप हमारा application भी download कर सकते है civil guruji और आप हमारी website को भी visit कर सकते है www.civilguruji.com स्पार्ट को continue करते हुए जो कि आपने एक question आपके मन में आ रहा हो doubt भी आ रहा हो clear लेकिन जैसे ही ये इस corner पर आता है तब इस corner पर आप इस तरह से calculate कर रहे है 125 minus cover 300 minus cover minus cover तो GNS हमको एक बात हमेशे समझ रहे है जहाँ पर भी column का junction बनता है beam के साथ वहाँ पर हम हमेशे development length 50D ही calculate करते हैं लेकिन जहाँ पर beam to beam का junction बनता है जहाँ पर कभी भी column नहीं आता उस case में क्या होगा अगर आप value लेंगे 50D जिसका answer किता आता है 15 to die का 600 में अगर मैं इस beam की बात करूँ ये जो beam का part है अगर जो bar है यहाँ से लग कर आ रही है और ऐसा नीचे जा रही है ये हो गया मेरे 250 और ये होगे मेरे 300 तो 250 प्लस 300 को भी अगर मैं पूरा प्लस कर दूँगा तो उसका answer आएगा 550 ही उस case में क्या होगा अगर मैं इस junction में भी 600 ले लूँगा 50D ले लूँगा part से उस case में क्या होगा reinforcement बार नीचे आजाएगी beam से क्योंकि यहां पर तो कोई भी support नहीं है न जो तो नीचे दिखने लगेगी इस तरह से बार नीचे आजाएगी हमको नीचे दिखने लगेगी यहां पर क्यों नहीं दिखती क्योंकि यहां पर पहले सी column है तो column के reinforcement के साथ अंदर चली आती है clear engineer और यहां से वह उपर चली जाती है इस पार्ट को समझने आप बहुत ज़्याद़ जरूरी है इस तरह से हम पूरा का पूरा BBS का पार्ट calculate करते हैं next जो हमारा पार्ट है कि number of stirrups निकालने हमको calculating number of stirrups अब number of stirrups कहा कहां से कहां लगते है पहले वो जान लेते तो हमेशा जो clear span है beam का वहाँ पर ही stirrups आता है beam के case में कभी भी junctions पर stirrups नहीं आएगा इस चीज को आपको खास ध्यान रखना इंजिनियर्स very very important part तो next जब हम बात करें इस clear span में 1 से लेकर 2 तक तो इसकी value किते होगी 2950 में से यहाँ 200 minus करना मेरे यहाँ से 200 minus हो गया clear next similarly यहाँ पर भी 400 विटते है तो यहाँ से भी इसका 200 minus होगा क्योंकि हमको सिर्फ 1 से 2 तक की length चाहिए तो यहाँ पर जैसे मैं देखता हूँ 2950 minus 200 minus 200 2550 मेरा आंसा राता है calculate करना होगा क्योंकि यहाँ पर कहीं पर भी column junction नहीं आ रहा है 3 से लेकर 4 तक की अगर मैं value को calculate करूँ तो मुझे 2675 में से यहाँ से 200 minus करना पड़ेगा क्योंकि half width of column similarly यहाँ पर मुझे कितना add करना पड़ेगा 125 में से मुझे यहाँ का जो cover आएगा उसको minus करना पड़ेगा similarly जैसा मेरा answer बनता है 2575 mm तो 1 से लेकर 2 तक की length कितने होगी 2550 2950 minus वहाँ से 200 minus से column कहा था 200 similarly 3 से लेकर पूरे end तक की क्योंकि यहाँ पर cover छुटेगा 3 से लेकर इस beam के end तक की length कितने होगी 2675 125 minus cover तो जैसे मेरे पर से value आती है अब मेरे को number of stirrups निकालना तो क्या करूँगा total length कर दूँगा तो कि continuous भी में spacing तो same ही है हमारी stirrups की अब मैं यहाँ पर करता हूँ 2550 plus जो हमारा answer आया 2575 whole divided by जहाँ पर हमने देखा तो यह देखिए यहाँ पर add the rate 130 center to center गिवन है इसका मतलब की spacing किती है 130 mm plus 1 हमारा जो formula होता है total distance divided by spacing plus 1 इसका मतलब की 41 numbers of stirrups हमारे इस beam के frame पर लग रही है इस तरह से हम पूरा को पूरे BBS का part cover up करते हैं यह तो मैंने आपको सिर्फ एक frame बनाया हमने बहुत सारे frame बहुत सारे project पूरे project का case study बनाते हैं पूरे building में लगने वाला steel calculate करते हैं उसकी overall quantity calculate करते हैं उसी के दासर detail पर हम बात करते हैं bar building schedule के बारे में जो next video में आपके लिए लाने वाला हो वो है bar building schedule of footing पूरा का पूरा footing के बारे में detail पर आपको bbs बताऊंगा किस तरह से निकाला जाता है किस तरह से calculate किया जाता है जिसके बारे आपको detail पर बहुत सारी धेर सारी जानकरी मिलने वाली है तो दोस्तों एक part को cover करते हुए कि क्या क्या फाइनल हम बात करें number of top main bar कित्ती लगे हमारी दो number of bottom main bar दो number of top extra left side कित्ती आ रही है तीन number of top extra bar center कित्ती निकली हमारी दो number of top extra bar right में कित्नी लग रही हमारी two numbers और number of steer of total कित्ती आई 41 numbers यह पूरा का पूरा एक frame का data हमने calculate किया इसी दर से पूरे project का भी हम calculate करेंगे दोस्तो मिलते हैं next video में footing के details के साथ तब तक के लिए नमस्कार जै हिन जै भारत